नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल अक्षरा टिप्स में फ्रेंड्स, पानी पीना हमारे सरीर के लिए बहुत ही उप्योगी है लेकिन क्या आप जानते हैं, आपको कैसा पानी पीना चाहिए? यानि ठंडा पानी पीना चाहिए या गरम पानी पीना चाहिए? हमें दिन में कम से कम दो लीटर पानी का सेवन करना चाहिए ताकि कोई भी बिमारी हमारे सरीर को नहीं पकड़ सके अक्सर हमारे बड़े बुजुर्गों को ये कहते सुना होगा कि ज़्यादte ठंडा पानी बत पीओ ठंडा पानी हमारी सरीर में फेट को बड़ाता है और हमारी बोड़ी में कैलेस्टर को जमा करता है क्योंकि क्या होता है जब हम खाना खाते हैं तो सब्जो में मुझूद ओयल हमारे सरीर में जाके जमने लगता है अगर हम उसके उपर ठंडा पानी पीते हैं तो वो केले स्टोर में बदल जाता है इसलिए अगर हम ठंडे पानी के बजाए खाना खाने की बाद गरम गुनगुना पानी पीएंगे तो इसके बहुत से फायदे हमें नजराएंगे सुबह उठकर जड़ा तर लोग चाय का सेवन करते हैं तो उस चाय के जगे अगर हम गुनगुना पानी पीएंगे तो फिर देखे हमारे सरीर को कहके फायदे होते हैं हम आपको इसके बारे में इस वीडियो में बताएंगे तो पहला जो लाब है वह ये है कि गरम पानी हमारे सरीर में खाने को आसाने से पचाता है ये चीजों को नरम वगुलनसील बनाता है इसलिए जब हम गरम पाने पीते हैं तो हमारी नसों में जमें कैलेस्टोल, फैट, टॉक्सिंग को गरम पाने घूल देता है जिससे हमारे सरीर का वजन कम होया लगता है और हमारी बोडी, सुन्दर, सूडोल और आकरशक लगती है दूसरा जो लाब है वह ये है कि जैसे हम खाना खाने के बाद गरम पाने पीएंगे तो पाचन के लिए आसान हो जाती है और जो भी हम खाते हैं उसके पोशक तत्वे हमारे सरीर को मिलने लगते है और सरीर ताकतवर बनता है, हस्ट पुष्ट बनता है तीसा जो लाब है वह ये है कि सुबह उटकर खाली पेट गरम पाने पीने से कबज की सिकायत नहीं रहती है साथ ही साथ यह नियमित रूप से अगर हम करते हैं तो गुनगुना पानी पीने से क्या कर लाब सरीर को होते हैं और सुबह उटकर गरम पानी पीने से क्या होता है, आज कीन का रंग निखरता जाता है चोथा जो लाब है वो ये है कि गरम पानी पीने से सरीर का जो टेंपरेचर होता है वो बढ़ जाता है जिससे हमारे सरीर का पसीना बाहर निकलता है पसीने में हमारे सरीर की गंद की बाहर निकल जाती है जिससे सरीर में नुकसान पहुचाने वाले टॉक्सिंग बाहर निकलते हैं और हमारे पूरे सरीर की स्किन का प्राकर्तिक रूप से मोस्टराइजर हो जाता है और skin glow और shining और hydrate बनती है पांचवा जो उपाय है friends ये बहुत ही आसान है इसे आप नियमित करिए करना क्या है आपको सुबह उठके खाली पेट आप अगर आप गरम पाने के अंदर एक नेमू का रस डाल के पिएंगे तो ये हमारी सरीर को दीरे दीरे बजन कम करने लगेगा और हमारे सरीर के हाने का रखत्तो को भी बाहर निकालेगा यदि एक चीजों से हमें डबल डबल फायदे होते हैं तो क्यों न दोस्तों इस छोटी सी चीज का हम फायदा उठाएं जहां आप थंदे पानी का सेवन करते हैं इसकी जगह क्यों ने एक मिनट में गरम पानी करके उसे पीक कर आज से ही इसके फाइदे जाने तो कैसे इसके फाइदे आपको मिलते हैं तो Fries, हमारे इस वीडियो को आप सेर करिए और कमेंट करके हमें इसके फायदों के बारे में बताईए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करिए ताकि हमारे आगे आने वाली वीडियो की जानकारे आपको मिल सके और आप गरम पाने के फायदे उठा सकें तो फ्रेंट्स थेंक यू